आने वाले टाइम में यानी कि अभी सर्दियाँ स्टार्ट होने ही वाली हैं और जैसे कि मौसम चेंज होने लगता है तो अक्सर आपने देखा होगा आपकी स्किन काफ़ी ज़्यादा ड्राई हो जाती है और उसके साथ में आपकी स्किन काली पड़ने लगती है। अगर आपकी स्किन काफ़ी ज़्यादा लूज़ हो चुकी है और आप इसे टाइट करना चाहते हो तो आज के मेरे थ्री स्टेप्स आपके बहुत ज़्यादा काम आने वाले हैं। आपको इन्हें फॉलो करना है और सचमुच आपकी स्किन काफ़ी ज़्यादा चमकदार, यंग, टाइट हो जाएगी और सर्दियों में आपकी स्किन काली भी नहीं पड़ेगी। तो इसके लिए आपको क्या करना है, ये है मेरा पहला स्टेप। सबसे पहले तो करना है आपको अपने चेहरे को अच्छे से क्लीन करना है, क्योंकि जो भी आपके चेहरे पे धूल मिट्टी गंदगी है या फिर आपने अपने चेहरे पे मेकअप किया हुआ है उसे क्लीन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब आपका मेकअप अच्छे से साफ़ हो जाए, आपका चेहरा अच्छे से क्लीन हो जाए, उसके बाद आपको क्या करना है, एक बाउल के अंदर आपको लेना है गर्म पानी। और जिस भी बाउल के अंदर आप पानी लोगे ना वो बड़ा बर्तन होना चाहिए, जैसे कि मैंने लिया है यहाँ पे, जिसमें हम दूध गर्म करते हैं वो वाला पतीला मैंने लिया है। इसमें मैंने डाला है पानी, पानी गर्म हो, होने लगा है और इसमें मैंने डाला है लेवेंडर एसेंशियल ऑयल। तो देखिए ये डालना क्यों ज़्यादा ज़रूरी है, ये एंटी एजिंग का काम करेगा। अगर आपकी स्किन टाइम से पहले लूज़ होने लगी है तो आपकी स्किन को टाइट करने में ये काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। अगर आपके पास में ये नहीं है तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, इसमें आप Gulab की पंखुड़ियाँ भी डाल सकते हो, ठीक है, या फिर आप इसमें डाल सकते हो virgin coconut oil, almond oil, vitamin E oil, उसकी कोई भी तीन से चार बूंदें आप इसके अंदर डाल दीजिए। जैसे पानी अच्छे से गर्म हो जाए, खौल जाए, तो आपको क्या करना है, इसका ढक्कन आप, आपको मतलब अच्छे से बंद कर देना, जिसकी जो इसकी भाप है ना, स्टीम है, पतीले के अंदर ही रहे। फिर आपको क्या करना है, एक आपको लेनी है इस टाइप की कोई कॉटन की टॉवल, और लेने के बाद ये मैंने कैमरा अंदर ही रख लिया था, अंदर अंदर का सीन मैं आपको दिखाने जा रही हूँ। तो देखिए इस तरीके से आपको लेनी है स्टीम, ये लेना बहुत ज़रूरी है। अब देखिए इससे लेने से आपको क्या फ़ायदे होंगे। जब आप इस आपको सांस को बंद कर लेना है, जब आपको लगे थोड़ी सी मतलब आपका दम घुटने लगा है तो थोड़ी सी थोड़ी देर के लिए टॉवल को हटा लीजिए और थोड़ी सांस ले लीजिए, फिर उसके बाद इस तरीके से करिए। ऐसा आपको कम से कम दो मिनट के लिए मसा मतलब स्टीम लेनी है, मसाज नहीं सॉरी स्टीम लेनी है। और ये स्टीम लेने के आपको क्या फ़ायदे होंगे, आपके जो पोर्स हैं ना वो एकदम से क्लीन होंगे, खुलेंगे और उनके अंदर जितनी भी गंदगी है वो अच्छे से साफ़ होगी। अगर आप मेकअप साफ़ नहीं करोगे और ये स्टीम आप इसी तरीके से लेते हो तो आपको एक्ने की प्रॉब्लम हो सकती है, आपके चेहरे पे पिंपल्स निकल सकते हैं, आपके चेहरे पे दाने निकल सकते हैं, आपको एलर्जी हो सकती है, क्योंकि जो आपके चेहरे की धूल मिट्टी है, मेकअप है, जब आप स्टीम लेते हो तो वो अच्छे से जो आपके पोर्स हैं वो खुल जाते हैं, तो वो सारा मेकअप, धूल मिट्टी, गंदगी आपके पोर्स के अंदर चली जाएगी। तो इसलिए पहले चेहरे को क्लीन करना है, उसके बाद आपको स्टीम लेनी है। तो देखिए मैंने दो मिनट के लिए स्टीम ली है। स्टीम लेने के बाद आपको क्या करना है, अपने चेहरे को नॉर्मल तरीके से ड्राई होने देना है और इसके 10 मिनट के बाद जो पैक मैं आप सभी के साथ शेयर कर रही हूँ इसे बना के आपको अपने चेहरे पे लगाना है। ध्यान रखें 10 मिनट के बाद, स्टीम लेने के 10 मिनट के बाद। तो मैंने एक चम्मच लिया है बेसन यानी कि चने का आटा, इसमें एक चम्मच या फिर आधा चम्मच भर के आप डाल दीजिए GulabJal, जो मैंने डाल दिया। एक चम्मच भर के आप इसमें डाल दीजिए दही। अगर आपकी स्किन को दही सूट नहीं करती है तो आप दूध भी ले सकते हो। लेने के बाद क्या करें, अब आप इन्हें अच्छे से मिला दें। अगर आपको लगे पेस्ट थोड़ा सा गाढ़ा हो गया है या पतला हो गया है तो अपने हिसाब से कोई भी चीज़ ऊपर नीचे आप कर सकते हो। अगर गाढ़ा लगे तो GulabJal और डाल दीजिए इसमें या दही डाल दीजिए, पतला लगे तो थोड़ा सा बेसन लेके और डाल दीजिए। अगर बेसन आपकी स्किन को सूट नहीं करता है तो इस जगह पे आप आ, मुल्तानी मिट्टी पाउडर ले सकते हो। तो देखिए मुल्तानी मिट्टी पाउडर एंटी एजिंग का काम करती है, साथ में आपके चेहरे का जो निखार है उसे बरकरार रखती है, मतलब आपकी स्किन को बिल्कुल भी डल नहीं होने देती है। नींबू या फिर टमाटर, इन दोनों में से कोई भी एक आपकी स्किन को सूट करता है या फिर दोनों ही चीज़ें करती है तो दोनों का जूस भी आप इसके अंदर डाल सकते हो। इसका मैंने पेस्ट बना लिया। पेस्ट बनाने के बाद और 10 मिनट के बाद आपको इसे अपने पूरे चेहरे पे अच्छे से अप्लाई करना है, जिस तरीके से मैं कर रही हूँ। आपको ये अगर आप स्टीम नहीं लेना चाहते तो देखिए इस पैक को आप रेगुलर भी पाँच मिनट के लिए अपने चेहरे पे लगा सकते हो। ये skin whitening के लिए बहुत ही अच्छा पैक है। आपका कलर काफ़ी हद तक साफ़ हो जाएगा और आपके चेहरे पे अगर बहुत ज़्यादा काले दाग धब्बे हैं, एक्ने हैं या फिर पिंपल के निशान हैं तो उन सबको रिमूव करने में ये आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। यहाँ तक कि अगर धूप की वजह से आपकी स्किन काफ़ी ज़्यादा जल गई है, झुलस गई है, काली पड़ गई है, तो उसको भी ठीक करने में ये आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। अगर आप इसके अंदर नींबू का जूस या फिर टमाटर का जूस भी डालते हो तो ये ज़्यादा इफेक्टिव हो जाएगा आपके स्किन टोन को इवन करने के लिए और आपके कलर को फेयर करने के लिए। मैंने क्या किया, इसे लेके अपने पूरे चेहरे पे अच्छे से लगा लिया। आप इसे अपने हाथों पे लगा सकते हो, अपनी गर्दन पे लगा सकते हो लगा सकते हो, मतलब पूरे बॉडी पे आप इसे कहीं पर भी लगा सकते हो। लगाने के बाद अब आपको क्या करना, जो और हाँ जो मैंने इसके अंदर डाला है GulabJal, तो देखिए GulabJal आपकी स्किन पे किस तरीके से वर्क करेगा। तो GulabJal होता है ये एंटी एजिंग का काम करता है, एक बहुत ही अच्छा टोनर का भी काम करता है। अगर आपके पास में कोई भी टोनर नहीं है या फिर आप यूज़ नहीं करते हैं तो आप GulabJal अपने चेहरे पे स्प्रे ज़रूर किया करें। इससे आपकी स्किन काफ़ी हद तक टाइट बनी रहेगी, यंग बनी रहेगी और साथ में चमकदार भी बनी रहेगी। और बेसन के आपको कितने फ़ायदे मैं बताऊँ, बेसन तो मतलब skin whitening के लिए है, skin whitening के लिए है और साथ में हमारे स्किन कलर को फेयर करने में भी हमारी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। उसके साथ में अगर आपके चेहरे पे काफ़ी ज़्यादा काले दाग धब्बे हैं तो उनको भी काफ़ी हद तक लाइट करने में बेसन हमारी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। और बेसन की जगह आप मुल्तानी मिट्टी पाउडर भी ले सकते हो, जैसे कि मैंने आपको भी बताया। पैक को लगाने के बाद और 10 मिनट अपने चेहरे पे छोड़ने के बाद आपको अपने हाथों को करना है अच्छे से गीला। गीला करने के बाद अब आपको अपने चेहरे पे सर्कुलर मोशन में और हल्के हल्के हाथों से करनी है मसाज। मसाज आपको इसलिए करनी है, जो आपने पैक बनाया था फिर उसके बाद आप मसाज दोगे तो ये बहुत ही अच्छा एक फेशियल का काम करेगी।
जैसे कि हम फेशियल करते हैं उसके बाद अपने चेहरे पे मसाज देते हैं ना, तो इससे क्या होगा, आपके चेहरे की जो गंदगी है, जो डस्ट है, सारी बाहर निकलेगी और उसके साथ में ये मसाज आपके चेहरे पे बहुत ही अच्छा निखार भी लेके आएगी। ये तीनों ही स्टेप्स जो मैंने आपको बताए हैं, पहला तो मेकअप साफ़ करना, उसके बाद स्टीम लेना, फिर आपको पैक लगा के और इसे निकालना। एक मेरा स्टेप और है सबसे लास्ट में, उसे और मैं बताऊंगी जो आपका एंटी एजिंग का काम करेगा। तो मसाज करने के बाद आपको लेना है नॉर्मल पानी या फिर ठंडा पानी आप ले लीजिए, आपको गर्म पानी बिल्कुल भी नहीं लेना है। नॉर्मल या फिर ठंडा पानी, फ्रिज का पानी भी आप ले सकते हो। और मसाज कंप्लीट करने के बाद आपको अपने चेहरे को कर लेना है अच्छे से साफ़, यानी कि धो लेना है। तो मैं हो चुकी हूँ पूरी तरीके से गंदी, मेरे कपड़ों पे भी ये गिर गया। तो अब मैं आती हूँ नहा के, और नहाने के बाद आपको बताती हूँ आपको इस पैक को निकालने के बाद फिर आपको क्या करना है, ठीक है। तो यहाँ पे मसाज कंप्लीट हो चुकी है, तो चलिए मैं जाती हूँ नहाने के लिए। अगर आपके लिप्स का कलर बहुत ज़्यादा डार्क हो चुका है तो उस पर भी आप मसाज कर सकते हो, मतलब मतलब अपने लिप्स पर मसाज कर सकते हो, इससे आपके जो लिप्स हैं काफ़ी हद तक लाइट हो जाएंगे। तो देखिए लास्ट में मैं आई हूँ नहा के। नहाने के बाद आपको क्या करना है, आपको लेनी है आइस क्यूब जो बनी हुई है GulabJal से, जैसे कि मैंने आपको कई वीडियो में बताया होगा। GulabJal को आइस ट्रे में डाल के मैं फ्रीजर में रख देती हूँ, अच्छे से सेट हो जाती है, जम जाती है। उसके बाद निकाल के कॉटन के कपड़े में लपेट के आपको करनी है मसाज, कम से कम 20 से 25 सेकंड के लिए। मसाज करने के बाद आप देखोगे आपकी स्किन काफ़ी ज़्यादा टाइट, यंग और आपको खिली खिली मतलब अपनी स्किन लगेगी, बहुत ही सुंदर आपको स्किन लगेगी। तो दोस्तों इस तरीके से आपको करना है अपना स्किन केयर। तो आने वाले टाइम में आपकी स्किन पर कभी भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। एक छोटा सा दाना मेरा भी आपको नज़र आ रहा होगा। और मेरे साथ में क्या होता, मैं खाना बना रही थी तो तेल की गरम गरम मतलब छींटे थी, वो मेरे चेहरे पे लग गई गलती से।
तो वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करके जाना। मिलते हैं कल नई वीडियो के साथ, नई ब्लॉग के साथ। Bye bye, take care.